हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है NOWLEDGE PARK YouTube channel पे। दोस्त, मैं आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, आपका परिवार स्वस्थ होगा। फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट science के क्वेश्चन की, जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी के पृष्ठ से पलायन वेग का मान बताइए। ठीक है, एस्केप वेलोसिटी बतानी है। पहले जानते हैं एस्केप वेलोसिटी क्या होती है। फ्रेंड, एस्केप वेलोसिटी वो वेलोसिटी होती है जो किसी ऑब्जेक्ट को अगर दे दी जाए तो अर्थ के एटमॉस्फेयर को छोड़ करके बाहर एक्सोस्फीयर से बाहर चला जाएगा ये। ठीक है, उसको हम बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। इसका मान होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। ठीक है, कितना होता है? 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है ये। आते हैं अगले क्वेश्चन पर, जर्मन सिल्वर किसका मिक्सचर है? फ्रेंड, जर्मन सिल्वर जो होता है वो कॉपर, जस्ता और निकल का मिक्सचर होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है, थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक हैं। तो थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक है जेम्स डेवर। ठीक है, प्लास्टिक फ्रेंड दो टाइप के होते हैं, एक होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक और एक होता है थर्मोप्लास्टिक। तो इसमें जो हमारे पास फ्लास्क बनाने में यूज होता है वो हमारा होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, जो एक बार खराब होने के बाद दोबारा उसको रीयूज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अगर एक बार मेल्ट हो गया तो उसको डी फॉर्म या रीफॉर्म नहीं कर सकते हैं फ्रेंड। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाएगा ये। गुरुत्वीय त्वरण का मान जी, स्मॉल जी का मान कितना होता है? तो ये होता है हमारा 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और कैपिटल जी का मान क्या होता है और उसकी यूनिट साथ में हमें कमेंट बॉक्स में बताइए आप। अगला क्वेश्चन है, चूहों को मारने की दवा क्या है? ठीक है, चूहों को मारने के लिए कौन सी दवा का यूज किया जाता है? तो ये हमारा होता है zinc phosphate. Option number C हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? ठीक है फ्रेंड, एंगस्ट्रॉम क्या मापता है ये बताना है, तो ये मापता है तरंग दैर्ध्य को। ठीक है, विबग्योर जो होता है फ्रेंड, ठीक है, जो सात कलर होता है, इसमें अगर हमने पूछा जाए कि एंगस्ट्रॉम मतलब तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा किसकी है, तो रेड कलर की तरंग दैर्ध्य जो होती है वो सबसे ज़्यादा होती है और वायलेट की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे कम होती है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर, एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फ्रेंड इसका करते हैं हम, फ्रेंड किया जाता है कीटों का अध्ययन। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका विस्तृत रूप से बेहोश करने में प्रयोग किया जाता है? ठीक है, किसका एनेस्थेटिक के रूप में यूज किया जाता है? तो हम यूज करते हैं क्लोरोफॉर्म का। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फैराडे का नियम किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो फैराडे का जो नियम है फ्रेंड, विद्युत अपघटन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है फ्रेंड? ऑन्कोलॉजी में हम अध्ययन करते हैं कैंसर का। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फ्यूज तार किस मिश्र धातु के बने होते हैं? तो फ्यूज तार के बारे में जान लेते हैं फ्रेंड। एक टाइप का सेफ्टी वायर होता है जो हमारे अप्लायंसेस को खराब होने से, मतलब जब हैवी इलेक्ट-, इलेक्ट्रिसिटी हो जाती है तब इसे प्रिवेंट करता है ये। और इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, और मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है वो कम होता है। जब सर्किट में करंट बहुत ज़्यादा हो जाता है फ्रेंड, फ्लो होने लगता है, तो ये क्या होगा, रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा और ये क्या करता है, सर्किट को ब्रेक कर देता है। तो ये बना होता है हमारा सीसा और टिन का। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। मानव मस्तिष्क का लगभग कितने ग्राम का होता है? ठीक है, मानव मस्तिष्क जो होता है फ्रेंड कितने ग्राम का होता है लगभग, तो ये होता हमारा होता है 1350 ग्राम का। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है ब्राउन रिंग परीक्षण का प्रयोग होता है। तो फ्रेंड ब्राउन रिंग परीक्षण का प्रयोग करते हैं नाइट्रेट के विश्लेषण के लिए। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास सही हो जाएगा। हैजा किससे होता है? जीवाणु से, विषाणु से, फफूंद से या शैवाल से? तो फ्रेंड हैजा होता है हमारा जीवाणु से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट होगा। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है? फ्रेंड बताना है इसमें किसमें यूरिया का निर्माण होता है। तो यकृत में, लीवर में यूरिया का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? तो प्रकाश के विसरण का जो कारण होता है फ्रेंड होता है धूल कण। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हार्मोन इंसुलिन का उत्पादन कहाँ होता है? तो फ्रेंड हार्मोन जो इंसुलिन होता है वो पैंक्रियाज के बीटा कोशिकाओं से उत्सर्जित होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। ये फ्रेंड जान लेते हैं इंसुलिन के प्रकार कितने होते हैं। पहला प्रकार हमारा टाइप वन डायबिटीज। यह तब होता है जब आपकी बॉडी इंसुलिन बनाना बंद कर देती है। ठीक है, ये टाइप वन के अंदर आता है। ऐसे मरीजों को बाहर से इंसुलिन की इंजेक्शन देनी पड़ती है। इसे इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस या आई डी डी एम भी कहते हैं। और नेक्स्ट टाइप हमारा है टाइप टू डायबिटीज़। यह तब होता है जब आपके सेल प्रोड्यूस हो रही इंसुलिन पर प्रतिक्रिया नहीं करते हैं। ठीक है, इसे हम बोलते हैं non insulin dependent diabetes mellitus. ठीक है, एन आई डी डी एम भी इसे कहते हैं। और नेक्स्ट हमारा है गेस्टेशनल डायबिटीज़। ये ऐसी महिलाओं को होता है जो गर्भवती हो और उन्हें पहले से डायबिटीज़ ना हो, तो ऐसा प्रेगनेंसी के दौरान खून में ग्लूकोज की मात्रा आवश्यकता से अधिक होने के कारण ये डायबिटीज़ होता है। आई होप आपके डायबिटीज़ के जो भी क्वेश्चन होंगे फ्रेंड अब क्लियर हो गए होंगे।
ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर हार्मोन पूछा गया था, इंसुलिन हार्मोन कहाँ से रिलीज होता है, तो ये हमारा रिलीज होता है पैंक्रियाज की बीटा कोशिकाओं से होता है। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। मूत्रालयों के पास नाक में चुभने वाली गंध कौन सी होती है? तो ये होती है फ्रेंड अमोनिया गैस। ठीक है, जिसका फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। जो फ्रेंड मूत्रालय होते हैं वहां पर एक तीक्ष्ण सी गंध आती है, वो अमोनिया की होती है। अगला क्वेश्चन है, ट्यूबलाइट में मुख्य रूप से कौन सी गैस भरी जाती है? ट्यूबलाइट में फ्रेंड भरी जाती है पारे की वाष्प और आर्गन। ठीक है, जो आयरन की वेपर भरी जाती है और आर्गन को भरा जाता है ट्यूबलाइट के अंदर। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं में यौवन से पहले मासिक धर्म को क्या कहते हैं? ये बताना है, तो इसके हम बोलते हैं रजो दर्शन, मेनार जिसे इंग्लिश में बोलते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, पहला सफलतापूर्वक क्लोन प्राणी था, तो ये हमारा था भेड़ का। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। जीवन की वह अवधि जब शरीर में परिवर्तन होता है, इसमें जनन परिपक्वता आ जाती है, तो ये हमारा होता है किशोरावस्था, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं एडोलसेंस। नेक्स्ट हमारा है, वायु को शुद्ध करता है। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर वायु को जो शुद्ध करता है वो हमारा करता है पादप। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ कौन सा है? तो फ्रेंड पेचिस के लिए एंटेमीबा जो प्रोटोजोआ है वो उत्तरदायी होता है। अगला क्वेश्चन हमारा, किस तत्व की वजह से गाय के दूध का रंग हल्का पीला होता है? तो ये हमारा होता है कैरोटीन की वजह से। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो ये हमारा है विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से एक डिजीज होता है जो होता है रिकेट्स बोलते हैं फ्रेंड, जिसका विटामिन डी का जो रासायनिक नाम हमारा क्या है, कैल्सीफेरॉल। अगला क्वेश्चन है, तंबाकू में उपस्थित एल्कलॉइड कौन सा है? तो ये हमारा है निकोटीन। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण क्या उत्पन्न करता है? तो फ्रेंड ये उत्पन्न करता है मलेरिया। ठीक है, इसको जो इसका वेक्टर है वो हमारा कौन सा है, मादा एनाफिलीज है। यदि चंद्रमा पर दक्षिण कोरिया विस्फोट करता है तो उसकी आवाज़ पृथ्वी पर कितने देर बाद सुनाई देगी? तो फ्रेंड क्योंकि वहाँ पर एटमॉस्फेयर नहीं है चंद्रमा पर, इसलिए वहाँ पर कोई भी ध्वनि सुनाई हमें नहीं देगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ध्वनि को ट्रेवल होने के लिए किसी न किसी मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, वहाँ पर फ्रेंड एटमॉस्फेयर नहीं है, इसलिए हमें कोई ध्वनि सुनाई नहीं देगी। अगर बात की जाए ध्वनि सबसे तेज किस में चलती है, तो फ्रेंड चलती है सॉलिड में, उसके बाद चलती है गैस में, और उसके बाद सॉरी उसके बाद चलती है लिक्विड में, उसके बाद चलती है गैस में।
अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर निम्नलिखित प्रौद्योगिकी द्वारा महिला के गर्भ में भ्रूण के स्पष्ट तस्वीर देख सकता है। तो ये देख सकता है फ्रेंड अल्ट्रासाउंड के द्वारा, ठीक है। आते हैं फ्रेंड इसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए ऑडिबल रेंज हमारे पास जो होती है ट्वेंटी से लेकर के ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज होती है हमारी, इसे हम बोलते हैं ऑडिबल रेंज। इससे ज़्यादा की जो ध्वनि होती है उसे बोलते हैं अल्ट्रासोनिक, और इससे कम की जो ध्वनि होती है उसे इंफ्रासोनिक बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात की जा रही है फ्रेंड अल्ट्रासाउंड में, अल्ट्रासाउंड में बात करते हैं तो यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ऊपर की फ्रिक्वेंसी को हम यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, बल का एसआई मात्रक क्या होता है? तो फ्रेंड बल का जो एसआई मात्रक होता है हमारा न्यूटन। अगर बात की जाए सीजीएस यूनिट क्या होती है तो ये हमारी होगी डाइन। अगर रिलेशनशिप पूछा जाए friend, one newton equal to होता है हमारा टेन के पावर फाइव डाइन के, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो फ्रेंड मोनाजाइट जो होता है वो थोरियम का अयस्क है, ठीक है, और ये एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है हमारा। नेक्स्ट हमारा है, निम्न में से कौन सी दवा टाइफाइड उपचार में प्रयुक्त होती है? टाइफाइड में कौन सी दवा का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है क्लोरोमाइसेटिन का। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। रेडियो कार्बन निर्धारण किससे संबंधित है? तो फ्रेंड ये संबंधित है जीवाश्म से, ठीक है। जो फॉसिल चीजें होती हैं उनकी आयु के निर्धारण किसके द्वारा करते हैं? कार्बन डेटिंग के द्वारा करते हैं। डॉक्टर के थर्मामीटर का किसने आविष्कार किया था? जो डॉक्टर थर्मामीटर का यूज करते हैं उसका आविष्कार किसने किया था? तो किया था फ्रेंड फॉरेनहाइट ने। बात करते हैं बॉडी के टेम्परेचर की, तो फ्रेंड 37 डिग्री सेल्सियस होता है, सेल्सियस में बात हो गई। 98.6 होता है फॉरेनहाइट में। अगर बात करें केल्विन में फ्रेंड तो ये होता है 309.9 केल्विन, ठीक है। इन दोनों पर डिग्री लगा होता है फ्रेंड, बट केल्विन में हमारा डिग्री नहीं लगा होता है। अगर पूछे टेम्परेचर की एसआई यूनिट क्या होती है तो हमारी होगी केल्विन। आग बुझाने वाली गैस कौन सी है? तो फ्रेंड आग बुझाने के लिए हम CO2 gas का यूज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का। पाचन के रसों में से निम्न में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ये पाया जाता है hydrochloric acid. Option number D हमारे पास करेक्ट हो जाएगा, जिसका फॉर्मूला होता है एच सी एल। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फ्रेंड जेनेटिक्स में अध्ययन करते हैं हम आनुवंशिकता एवं गुणसूत्रों का। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। आते हैं अगले क्वेश्चन पर, धान को प्रभावित करने वाला खैरा रोग निम्न में से किसकी कमी के कारण होता है? जो खैरा रोग होता है फ्रेंड धान का, वो किसकी कमी के कारण होता है ये बताना है। तो ये हमारा होता है जिंक के कमी के कारण। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, मधुमक्खी पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फ्रेंड मधुमक्खी पालन का अध्ययन कहलाता है हमारा एपीकल्चर। और मत्स्य पालन का जो होता है फ्रेंड उसको हम बोलते हैं पिसिकल्चर। और रेशम का जो उत्पादन होता है फ्रेंड उसे हम बोलते हैं सेरीकल्चर। कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की है ये बताना है फ्रेंड। तो कोशिका में केंद्रक की खोज की है रॉबर्ट हुक ने। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कैल्शियम एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण क्या कहलाता है? कैल्शियम एल्यूमिनेट और कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण कहलाता है हमारा सीमेंट। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। और इसकी फिक्सिंग रेट को कम करने के लिए हम इसका यूज करते हैं फ्रेंड, ये हमें आप कमेंट बॉक्स में बताइए। सीमेंट की फिक्सिंग रेट को डिक्रीज करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? आंसू गैस में प्रयुक्त होता है, जो अश्रु गैस होता है उसमें हम किसका यूज करते हैं? तो हम यूज करते हैं क्लोरो एसिटोफिनोन का। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास सही हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन को निम्न नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है उसको हम फ्रीऑन के नाम से जानते हैं, जो हमारे एटमॉस्फेयर में किसको डिप्लीट कर रहा है फ्रेंड? ओजोन लेयर को, ठीक है, ओ थ्री लेयर को ये डिप्लीट कर रहा है, मतलब उसका क्षरण कर रहा है। किसकी वजह से हो रहा है ये? क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से, जो कहाँ से रिलीज होता है फ्रेंड? एसी से और रेफ्रिजरेटर से रिलीज होता है। और ओजोन लेयर किस लेयर में पाया जाता है फ्रेंड, ये भी कई बार पूछा गया है, तो ये हमारा पाया जाता है समताप मंडल में। वह व्यक्ति जो समीप की वस्तुएं स्पष्ट देख सकता है किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट नहीं देख सकता, ठीक है, वह व्यक्ति जो समीप की वस्तुएं स्पष्ट देख सकता है किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट नहीं देख सकता, तो फ्रेंड वह किस रोग से ग्रसित है? तो वो ग्रसित है फ्रेंड मायोपिया, ठीक है, निकट दृष्टि दोष से वह ग्रसित है। अगर बात की जाए मायोपिया में कौन से लेंस का यूज किया जाता है, तो फ्रेंड करते हैं हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगर बात की जाए फ्रेंड हाइपरमाइट्रोपिया की, तो इसमें व्यक्ति को समीप की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं किंतु दूर की वस्तु, सॉरी, दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं किंतु नज़दीक की वस्तुएं हमें स्पष्ट नहीं दिखाई देती हैं। और इसमें हम यूज करते हैं कॉन्वेक्स का, ठीक है, कॉन्वेक्स का यूज करते हैं दूर दृष्टि दोष में, और निकट दृष्टि दोष में हम करते हैं कॉनकेव का फ्रेंड। आते हैं अगले क्वेश्चन पर, दो वस्तुओं के मध्य ध्वनि की प्रतिध्वनि सुनाई पड़ने के लिए न्यूनतम दूरी क्या होनी चाहिए? ठीक है, मतलब पूछ रहा है फ्रेंड इको जनरेट करने के लिए मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए, तो ये हमारा होगा सत्रह मीटर। ठीक है, देखा होगा फ्रेंड यहाँ पर देखिए, यहाँ से कोई सोर्स है, यहाँ से साउंड निकल रहा है, तो इसके बीच में अगर मिनिमम डिस्टेंस हमारे पास 17 मीटर होगा तो ये जो ध्वनि है इससे टकरा करके वापस इसको सुनाई देगी, इसे ही हम बोलते हैं प्रतिध्वनि या इको बोलते हैं।
दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? तो फ्रेंड दाब का जो एसआई मात्रक होता है हमारा होता है पास्कल। फॉर्मूले की बात करें तो प्रेशर इक्वल टू होता है friend force upon area. Force की यूनिट होती है न्यूटन और एरिया की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर। अगर न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर भी दिया है तो वहां पर भी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। और बात की जाए फ्रेंड प्रेशर की, तो प्रेशर में अगर ये जान लीजिए अगर एरिया हमारा कम है, ठीक है, एरिया हमारे पास कम होगा तो प्रेशर ज़्यादा लगेगा और एरिया अगर ज़्यादा है तो प्रेशर कम लगेगा। अगला क्वेश्चन है, प्याज में खाने योग्य भाग है। तो फ्रेंड प्याज में कौन सा भाग खाने योग्य होता है? तो ये हमारा होता है तना। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है, मर्मियोकोलॉजी किसका अध्ययन है? मर्मिकोलॉजी किसका अध्ययन है फ्रेंड? तो ये हमारा अध्ययन है चींटियों का। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहते हैं? ठीक है, शीत ऋतु में ये पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहा जाता है? तो इसे बोलते हैं हाइबरनेशन। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड यहाँ पर 50 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ और किसी एक एजुकेशनल ग्रुप में इसको शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.